Hello everyone, नमस्ते, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ how to prepare orange tea और how do I make orange tea. अब Orange Tea मैं बनाती हूँ ऑरेंज के छिलके के साथ, संतरे के छिलके के साथ, the peel of the orange, उसके साथ I make the tea. तो वही मैं आज दिखाऊंगी कि आज मतलब इस वीडियो में आज मैं दिखाऊंगी आप लोगों को कि मैं Orange Tea कैसे बनाती हूँ। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 कप पानी। आप अपने हिसाब से पानी लीजिए, मैं यहाँ पे 2 कप ले रही हूँ मेरे और मेरे हस्बैंड के लिए। तो 2 कप पानी मैं यहाँ पे ले रही हूँ और मेजर करके पानी लेने के बाद bring the water to boil, पानी को उबालने दीजिए। और उबालने से पहले पानी में शुगर यानी कि शक्कर या चीनी जो भी आप बोलिए उसे ऐड कीजिए according to your taste, as per your taste add the sugar. मैं यहाँ पे 2.5 टीस्पून शुगर ऐड कर रही हूँ, 2.5 टीस्पून शुगर मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। <clears throat> Sorry, तो जी मैंने यहाँ पे 2.5 टीस्पून शुगर ऐड किया है। ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ पानी के साथ जितना हो सके। उसके बाद मैं इस मतलब पानी को मैं उबालने के लिए छोड़ दूँगी। Now bring the water to boil. अच्छे से बॉयल होना चाहिए शक्कर। अभी फ़िलहाल तो नीचे ऐसे डिपॉजिट हो गया है, पर जब ये उबल जाएगा तो अच्छे से मतलब मिल जाएगा शक्कर पानी के साथ। तो या अब जो है पानी उबलना शुरू हो गया है और देख सकते हैं आप शक्कर भी अच्छी तरह से मिल गया है। अब मैं इसमें डालूंगी संतरे का छिलका, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही। और मैंने ऐसे पीस पीस कर लिया है छोटे छोटे हाथ से ही संतरे के छिलके को। तो मैं ऑरेंज का जो पील है इसके अंदर डाल रही हूँ। अब फिर से एक बार मिला दूँगी संतरे के छिलके को पानी के साथ। और अब इसे बॉयल करने के लिए छोड़ना है कुछ देर के लिए। अब ये अच्छे से बॉयल होगा। देखिए बॉयल होना शुरू हो गया है, ये उबल रहा है। अब अच्छी तरह से पानी जो है उबल चुका है, it's boiling nicely.
और चेक कीजिए स्पून के साथ, आपका जो संतरे का जो छिलका है वो सॉफ्ट हो गया है और खुशबू भी अच्छी तरह से निकलने लगी है। एक संतरे की जो खुशबू होती है वो निकलने लगा है। अब पानी उबल गया है अच्छे से। अब मैं ऑफ़ कर दूँगी और हीट से मेरे इस मतलब पानी को, सॉस पैन को बाहर निकाल दूँगी। बाहर रख कर स्लैब के ऊपर मैं रख कर अब मैं इस पर चाय की पत्ती मिला रही हूँ। मैं चाय की पत्ती आप डस्ट भी यूज़ कर सकते हो, ऐसे लीफ भी यूज़ कर सकते हो, but I prefer leaf rather than dust form of tea. <clears throat> तो मैंने थोड़ा सा मतलब चाय की पत्ती मैंने थोड़ी सी डाल दी है अंदर। अब इसको भीगने के लिए छोड़ना है। Let it be like this for some time. Cover the saucepan. अब कुछ देर बाद, 5 मिनट बाद, आफ्टर 5 मिनट्स ऐसे इसको छान लेना है। Strain out the liquor from the leaves and the peel of the orange. तो मैंने निकाल लिया है चाय को ऐसे। अब बनके तैयार है मेरा orange tea. Yes, my orange tea is ready. It's very refreshing, very tasty. Try it once and let me know how do you feel about it. एक बार ट्राई करके देखिए और मुझे बताएं कि ये कैसा है। ये बहुत ही अच्छा है हेल्थ के लिए और मतलब बहुत ही रिलैक्स्ड फील करोगे आप। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताएं कैसा लगा। आज का वीडियो बस <laughs> इतना ही। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye, will meet you super soon.